हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CTET and TET preparation में। और आज की इस वीडियो में मैं सीटीटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेकर आई हूँ। यह एग्जाम फरवरी 2016 में आयोजित हुआ था, जो पेपर वन के लिए होता है, क्लास वन टू फाइव के लिए। उसमें आज मैं पर्यावरण अध्ययन के प्रश्नों को हल करूँगी। तो आइए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आकलन प्रक्रिया के विषय में सबसे कम उपयुक्त है? पहला है, बच्चे एक निजी विवरण और व्यक्तिगत पृष्ठ पोषण फीडबैक देना वांछनीय अभ्यास है। दूसरा है, सीखने के संकेतकों और उप संकेतकों की सूची बनाना रिपोर्टिंग को अधिक विस्तृत बना बनाता है। तीसरा है, ठीक है, अच्छा और बहुत अच्छा जैसी टिप्पणियाँ बच्चे के सीखने के बारे में एक समझ प्रदान करती है। और चौथा है, बच्चों के पोर्टफोलियो में केवल उनके सबसे बेहतर कार्य न होकर सभी तरह के कार्य होने चाहिए। इसका आंसर है ऑप्शन एक, बच्चे का निजी विवरण और व्यक्तिगत पृष्ठ पोषण फीडबैक देना वांछनीय अभ्यास है। बच्चों के आकलन के लिए सीखने के संकेत को एवं एवं उप संकेतकों की सूची बनाना ठीक, अच्छा और बहुत अच्छा जैसी टिप्पणियां करना पोर्टफोलियो में बच्चों के सभी तरह के कार्य आदि शामिल होने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है प्रश्न संख्या बासठ। दिए गए प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़िए। क्या आपने अपने घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं? अपनी नोटबुक में उसके नाम लिखिए। इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रक्रमण कौशल का आकलन किया जाता है? पहला है वर्गीकरण एवं चर्चा, दूसरा है परिकल्पना एवं प्रयोग करना, तीसरा है न्याय के लिए सरोकार और चौथा है अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग। इसका आंसर है ऑप्शन चार, अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग। ऐसा क्यों? क्योंकि अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग प्रक्रमण कौशल के आकलन के लिए अपने आसपास घर या स्कूल के आसपास जानवर देखें जिनके छोटे बच्चे हैं, अपनी नोटबुक में उनके नाम लिखे, यह तरीका सबसे उपयुक्त है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की अंतःविषयी प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दों को डैश द्वारा संबोधित करती है। पहला है विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग, दूसरा है सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग, तीसरा है विज्ञान के विषय वस्तु और पद्धति का प्रयोग और चौथा है विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा के विषय वस्तु के पद्धति के प्रयोग। इसका आंसर हो गया ऑप्शन चार, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा के विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग। चौसठ नंबर क्वेश्चन है, कक्षा पाँच ए के शिक्षक एक सवाल देते हैं। ए है पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, जबकि कक्षा पाँच बी के शिक्षक निम्न सवाल देते हैं, क्या होगा अगर धरती पर कोई पेड़ न हो।
इन सवालों की प्रकृति कैसी है? ए बद्ध अंत वाला अभिसारी है और बी मुक्त अंत वाला अपसारी है। दो है, ए मुक्त अंत वाला अभिसारी है और बी बद्ध अंत वाला अपसारी है। तीसरा है, ए मुक्त अंत वाला अपसारी है और बी बद्ध अंत वाला अभिसारी है। और चौथा है, ए बद्ध अंत वाला अपसारी है और बी मुक्त अंत वाला अभिसारी है। इसका आंसर हो गया ऑप्शन एक, ए बद्ध अंत वाला अभिसारी है जबकि बी मुक्त अंत वाला अभिसारी है। अब कैसे है इसको हम लोग देख लेते हैं। कक्षा पाँच ए शिक्षक का प्रश्न ए मुक्त अंत वाला अभिसारी है तथा कक्षा बी बी शिक्षक प्रश्न बद्ध अंत वाला अपसारी है, क्योंकि मुक्त अंत में कोई भी उत्तर हो सकता है। और सवाल वहाँ पे पूछा गया था, सवाल पूछा गया था कि क्या होगा अगर धरती पर पेड़ न हो, तो इसके बहुत सारे उत्तर हो सकते हैं, लेकिन यह पांच ही लाभ लिखने के लिए बोल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी फाइव नंबर, कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन के शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से सत्य है? पहला है मौखिक परीक्षाएं, क्योंकि हो सकता है कि बच्चे लिखने में सक्षम न हो। दूसरा है ड्राइंग, क्योंकि बच्चों को इसमें आनंद आता है। तीसरा है शिक्षकों के अवलोकन और रिकॉर्डिंग, और चौथा है किसी को न रोके नीति को ध्यान में रखते हुए आकलन की कोई आवश्यकता नहीं है। पहला है एक दो तीन, दूसरा है केवल चार, तीसरा है एक और दो, और चौथा है तीन और चार। इसका आंसर है ऑप्शन एक, एक दो और तीन, एक दो और तीन। कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन के शिक्षार्थी के आकलन के लिए मौखिक परीक्षा एवं ड्राइंग को करवाना चाहिए। साथ ही शिक्षक को अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग करना चाहिए। शिक्षार्थियों का आकलन आवश्यक होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, कक्षा पाँच के शिक्षिका एक एल्युमिनियम फाइल लेती है और पानी में डाल देती है एवं दिखाती है कि अगर वह ऊपर कि वह ऊपर तैरता है, फिर वह फाइल को मोड़ कर जोर से दबाती निचोड़ती है और फिर से पानी में डालती है तथा शिक्षार्थी को दिखाती है कि डूबता है। बाद में शिक्षार्थी को यह सोचने और सोचने और कारण देने के लिए कहती है, ऐसा क्यों हुआ? इस प्रश्न का उत्तर देने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रमण कौशल का उपयोग किया गया है? पहला है परिकल्पना, दूसरा है वर्गीकरण, तीसरा है अवलोकन और चौथा है मापन। इसका आंसर है ऑप्शन एक, परिकल्पना। प्रश्न में कक्षा पाँच की शिक्षिका द्वारा किया गया प्रयोग परिकल्पना प्रक्रमण कौशल से संबंधित है, क्योंकि इसमें विद्यार्थी से शिक्षार्थी को प्रयोग के बारे में सोचकर कारण देने के लिए कहा गया है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षार्थी के संदर्भ में सिवाय डैश के निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास है। पहला है आलोचनात्मक चिंतन और समस्या समाधान के लिए क्षमता संवर्धन करने। दूसरा है बच्चे की अस्मिता यानी व्यक्तित्व का पोषण करने। तीसरा है वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करने। और चौथा है पाठ्य पुस्तकों और संदर्भों की बहुलता को बढ़ावा देने। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करने। वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करना पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा शास्त्र के संदर्भ में वांछनीय अभ्यास नहीं है। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, महेश कक्षा चार के शिक्षक है, वे वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर शिक्षार्थी को संवेदनशील बनाने के लिए योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गतिविधि इस उद्देश्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला है वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन, दूसरा है एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को अभिप्रेरित करना, तीसरा है पोस्टर प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए शिक्षार्थी को प्रोत्साहित करना और चौथा है समूह चर्चा के लिए शिक्षार्थियों के समूह बनाना। इसका आंसर होगा ऑप्शन दो, एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को अभिप्रेरित करना। शिक्षार्थी को वृक्ष संरक्षण की अवधारणा के प्रति संवेदनशील बनाने हेतु उन्हें एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए अभिप्रेरित करना सर्वाधिक उपयुक्त है। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं क्योंकि पहला है वह सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देते हैं, दूसरा है यह सामाजिक अधिगम को बेहतर बनाता है, तीसरा है जब बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है तो वे खुश होते हैं, वह उसके प्रति प्रेरित भी होते हैं और चौथा है यह कक्षा में अनुशासन को बढ़ाता है। सही विकल्प को चुनिए। पहला है एक और चार, दूसरा है एक दो और चार, तीसरा है एक दो और तीन और चौथा है दो और तीन। इसका आंसर होगा ऑप्शन तीन, एक दो और तीन। पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं क्योंकि इससे सहपाठी एवं सामाजिक अधिगम को बढ़ावा मिलता है तथा बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा से उन्हें प्रेरणा मिलती है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतन का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है? पहला है चित्रपठन, दूसरा है सृजनात्मक लेखन, तीसरा है निर्देशन एवं प्रदर्शन और चौथा है हस्तपरक गतिविधि। इसका आंसर हो गया ऑप्शन चार, हस्तपरक गतिविधि। हस्तपरक गतिविधियां प्रयोग करने सम, करने संबंधी आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं होती है, जैसे सजीव, निर्जीव, जल चक्र, पौधे आदि। इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते। पहला है परिवार एवं समुदाय, दूसरा है पाठ्य पुस्तक एवं अन्य पुस्तकें, तीसरा है शिक्षक और चौथा है कहानियां एवं कविताएं। सही विकल्प को चुनिए। पहला है एक दो और चार, दूसरा है एक दो तीन और चार, तीसरा है केवल एक और चौथा है एक और दो। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, एक दो तीन और चार। ठीक है, परिवार और समुदाय, पुस्तक और कहानियाँ, कविताएँ, शिक्षक सभी प्राथमिक कक्षा में सजीव, निर्जीव, जलचक्र, पौधे आदि वैकल्पिक अवधारणाओं के प्रमुख स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कांच के जार तथा बोतलों को उसमें अचार भरने के पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है, ऐसा क्यों होता है? पहला है उसके तापमान में वृद्धि करने के लिए, दूसरा है उसमें से धूल को हटाने के लिए, तीसरा है नमी को पूर्णतः हटाने के लिए और चौथा है अचार को स्वादिष्ट बनाने के लिए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, नमी को पूर्णतः हटाने के लिए। कांच के जार एवं बोतल उसमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि कांच में उपस्थित नमी पूर्णतः समाप्त हो जाए, अन्यथा अचार के खराब होने का डर रहता है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, रेनू की दादी उसे एक सूखा कुआँ दिखाते हुए बताती है कि 15 से 20 वर्ष पहले कुएँ में पानी था, लेकिन अब यह पूर्णतः सूख गया है। कुएँ में पानी सूखने का कारण हो सकते हैं। पहला है पेड़, कुएँ तथा उसके आसपास के स्थान की मिट्टी को अब सीमेंट से ढक दिया गया है। दूसरा है आसपास के इलाके में बहुत सारे बोरिंग पंप लग गए हैं। तीसरा है प्रत्येक व्यक्ति के घर में अब नल होने के कारण कोई भी कुआँ का प्रयोग नहीं करता। पहला ऑप्शन है एक और दो, दूसरा है तीन, तीसरा है केवल एक और चौथा है केवल दो। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, एक और दो। कुएँ के सूखने का प्रमुख कारण आसपास के इलाकों में बहुत सारे बोरिंग पंपों का लगा होना, साथ ही पेड़, कुएँ एवं उसके आसपास के स्थान की मिट्टी को अब सीमेंट से ढक ढक दिया गया है, जिससे पानी का रिसाव नीचे नहीं हो पा रहा है। तिहत्तर नंबर, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि बगुला तथा भैंस में सहजीवी संबंध है। दूसरा है बगुला मनोरंजन के लिए भैंस पर बैठता है। तीसरा है भैंस बगुले को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आने जाने में मदद करता है। चौथा है बगुला भैंस को डराना चाहता है। इसका आंसर है ऑप्शन एक, बगुला तथा भैंस में सहजीवी संबंध है। बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि बगुला तथा भैंस में सहजीवी संबंध है। बगुला भैंस के शरीर पर उपस्थित जुओं, किलनी आदि को खाता है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है? पहला है भोजन भंडारण संचित करना, दूसरा है ह्यूमस उपलब्ध कराना, तीसरा है पौधे को सहारा देना, चौथा है जल तथा खनिजों का अवशोषण करना। इसका आंसर है ऑप्शन एक, भोजन भंडारण संचित करना। जड़ पौधे को सहारा प्रदान करती है, उससे ह्यूमस उपलब्ध कराती है तथा जल तथा खनिज का अवशोषण भी करती है। जड़ें भोजन भंडारण संचित करने का कार्य प्रायः नहीं करती, परंतु कुछ जड़ें भोजन भंडारण का कार्य करती है, जैसे कि उसमें एक अपवाद है शकरकंद। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कर्णम मल्लेश्वरी के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए। पहला है वह अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त भारोत्तोलक यानी वेट लिफ्टर है। दूसरा है वह कर्नाटक की है। तीसरा है उसने अपने पास बहुत से रिकॉर्ड बनाए हैं, वह 130 किग्रा तक भार उठा सकती है। और चौथा है वह जब वह 12 वर्ष की थी तभी से वह भार उठाने का अभ्यास करने लगी। सही कथन इनमें से क्या है? पहला है एक, दो और तीन, दूसरा है एक, तीन और चार, चौथा तीसरा है केवल एक, चौथा है एक तथा चार। इसका आंसर है ऑप्शन दो, एक, दो और चार। कर्णम मल्लेश्वरी भारत के अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त भारोत्तोलक यानी वेट लिफ्टर है। उनका जन्म आंध्र प्रदेश में हुआ। उन्होंने बहुत से रिकॉर्ड बनाए हैं। वह 130 किग्रा तक का भार उठा सकती है। जब वह 12 वर्ष तक की थी तभी से वह भार उठाने का प्रयास करने लगी। ठीक है, तो इसमें एक ही गलत है कि वह कर्नाटक की थी, वह कर्नाटक की नहीं थी, वो आंध्र प्रदेश की थी। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, सीढ़ीदार कुएं तथा बावली यानी बा, बावरी से संबंधित निम्नलिखित कथन दिए गए हैं। वे जल भंडारण तथा संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है। दूसरा है सामुदायिक स्रोत के रूप में उसका प्रयोग होता है। तीसरा उसका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में होता है। और चौथा है उसमें केवल संदूषित जल होता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? पहला है एक और दो, दूसरा है एक, दो और तीन, तीसरा है केवल एक और चौथा है केवल चार। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, एक, दो और तीन। ठीक है, सिर्फ चार ऑप्शन जो है यह गलत है। सीढ़ीदार कुआं और बावली जल भंडारण एवं संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था के साथ सामुदायिक जल स्रोत के रूप में भी उपयोगी है। इसका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में ही होता है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, वर्ली एक पारंपरिक परा है, सॉरी पारंपरिक कला का प्रकार है। वर्ली नाम स्थान किस राज्य में? पहला है महाराष्ट्र, दूसरा है उड़ीसा, तीसरा है राजस्थान और चौथा है बिहार। इसका आंसर है ऑप्शन एक महाराष्ट्र। वर्ली नामक पारंपरिक कला पद्धति का प्रचलन महाराष्ट्र राज्य में है। यह महाराष्ट्र गुजरात सीमा पर सर्वाधिक देखने को आपको मिलेगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, तमिलनाडु के निकटवर्ती समीपवर्ती राज्य है। पहला है केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, दूसरा है केरल, गुजरात और कर्नाटक, तीसरा है आंध्र प्रदेश, गोवा और कर्नाटक, चौथा है गोवा, कर्नाटक और केरल। इसका आंसर है ऑप्शन ए केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। तमिलनाडु भारत का दक्षिणवर्ती राज्य है। इसके निकटवर्ती राज्यों में केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश जो अब तेलंगाना है। इसकी सीमाएं गुजरात एवं गोवा को नहीं छूती है। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है? पहला है बाघ, दूसरा है गिद्ध, तीसरा है रेशम का कीड़ा और चौथा है कुत्ता। इसका आंसर होगा ऑप्शन एक, बाघ। बाघ में सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण तीक्ष्ण होती है कि वो वायु से पत्ते के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर को भाप लेता है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है तब वह अनेक सुरंगों को पार करता है। ये सुरंगें पर्वतों में है। पहला है विंध्याचल, दूसरा है अरावली, तीसरा है पश्चिमी घाट, चौथा है पूर्वी घाट। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, पश्चिमी घाट। ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करते समय थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट, सेनकोटा आदि सुरंग दर्रों को पार करना पड़ता है और यह सुरंग दर्रे पश्चिमी घाट में स्थित है। बेरासी नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी गोल है। वास्तव में पृथ्वी पर ऊपर नीचे कुछ नहीं होता, केवल सापेक्ष होता है। हम भारत के लोग डैश के लोगों के सापेक्ष उल्टे हो सकते हैं। पहला है अलास्का यूएसए, दूसरा है लीबिया, तीसरा है अल्जीरिया और चौथा है अर्जेंटीना। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, अर्जेंटीना। गोल होने के कारण पृथ्वी पर ऊपर नीचे कुछ नहीं होता बल्कि सापेक्ष होता है। चूंकि भारत अर्जेंटीना के विपरीत देशांतर पर होगा, इसलिए भारत के लोग अर्जेंटीना के लोगों के सापेक्ष उल्टे हो सकते हैं। 83 नंबर क्वेश्चन है, मच्छरों के प्रजनन की रोकथाम के लिए गहरे पानी पर तेल डालने की सलाह दी जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि तेल ऑक्सीजन की आपूर्ति को काट लेता है, जिससे मच्छरों का प्रजनन थम जाता है। दूसरा है मच्छरों को तेल द्वारा विकर्षित किया जाता है। तीसरा है मच्छर तेल द्वारा मर जाते हैं और चौथा है मच्छर तेल की परत में फंस जाते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन एक, तेल ऑक्सीजन की आपूर्ति को काट देता है, जिससे मच्छरों का प्रजनन थम जाता है। मच्छर के प्रजनन की रोकथाम के लिए ठहरे पानी पर तेल डालने की सलाह इसलिए दी जाती है क्योंकि इसमें पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और ऑक्सीजन की आपूर्ति रुक जाती है, जिससे मच्छर के लार्वे मर जाते हैं। 84 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा कीट समूह मधुमक्खियों के भांति कॉलोनी यानी बस्ती में एक साथ रहते हैं? तितैया, वर्ड, चींटी, दीमक, मकड़ी। इसका आंसर है ऑप्शन चार, मकड़ी। यह एक साथ नहीं रहती है। तितैया, बर्ड, चींटी और दीमक मक्खियों की भांति कॉलोनी यानी बस्ती बनाकर एक साथ रहते हैं, जबकि मकड़ी जो है कॉलोनी में नहीं रहती, मकड़ी जाल बनाकर अकेले रहती है। 85 नंबर क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र में मकानों के ढांचे वहाँ की जलवायु मौसम की स्थिति से संबंधित होते हैं। एक गांव के मकानों के लक्षण नीचे दिए गए हैं। मकान मजबूत बांस के खंभों पर बने होते हैं, अंदर में भी मकान लकड़ी के ही बने होते हैं। तीसरा है, मकान जमीन से लगभग तीन मीटर से साढ़े तीन मीटर की ऊंचाई पर बने होते हैं। मकानों की छतें ढालू होती है। यदि इस गांव में भारी वर्षा होती है तो यहाँ तो यह गांव किस राज्य में होनी चाहिए? पहला है असम, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है राजस्थान, चौथा है बिहार। इसका आंसर होगा ऑप्शन एक, असम।
जितने भी लक्षण इसमें दिए गए हैं वह असम में स्थित गांव के हैं। यहाँ भारी वर्षा वर्षा होती है, इसलिए मकानों का निर्माण बांस व खंभों पर लकड़ी से किया जाता है। यह मकान जमीन से तीन से साढ़े तीन मीटर की ऊंचाई पर बने होते हैं तथा उसकी छतें ढालू होती है, जिससे वर्षा का पानी छतों पर न रुक सके। छियासी नंबर क्वेश्चन है, कुकुर भाषा के लोग की भाषा है। पहला है मिजोरम, दूसरा है मणिपुर, तीसरा है अरुणाचल प्रदेश, चौथा है झारखंड। इसका आंसर है ऑप्शन चार झारखंड। कुकुर भाषा झारखंड, ओडिशा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल आदि में रहने वाली जनजातियों की भाषा है। सतासी नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु यानी थीम नहीं है? पहला है भोजन, दूसरा है सौर मंडल, तीसरा है मौसम, चौथा है ऊर्जा। इसका आंसर है ऑप्शन एक भोजन। राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार भोजन पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु यानी थीम नहीं है। पर्यावरण का केंद्र बिंदु भोजन को बनाया गया है। भोजन की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर पर्यावरण के विषय में जागरूक बनाया जाए। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु थीम आधारित उपागम को अपनाने के समर्थन में निम्नलिखित में से कौन सा तर्क सबसे अधिक सशक्त है? पहला है, यह पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान करने और शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करता है। दूसरा है, यह शिक्षण को अधिक रोचक और गतिविधि आधारित बनाने में मदद करता है। तीसरा है, यह अवधारणाओं, मुद्दों और कौशलों के बृहत विस्तार को सम्मिलित करने में मदद करता है। चौथा है, यह विषय विषयों के नरम बनाने और संपूर्णता में ज्ञान को प्राप्त करने में मदद करता है। इसका आंसर है ऑप्शन एक, यह पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान करने और शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद करता है। पर्यावरण अध्ययन में विषय वस्तु यानी थीम आधारित उपागम को अपनाने से पाठ्य योजनाओं को एक ढांचा प्रदान किया जाता है, जिससे शिक्षण को अधिक प्रभावी बनाने में मदद मिलती है। 89 नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन को सीखने सिखाने में कहानियाँ एक महत्वपूर्ण पहलू है। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में कक्षा कक्ष में कहानी सुनाने को शिक्षण कौशल के रूप में सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम उपयुक्त है? पहला है, कहानियों में व्यक्तियों के अनुभव शामिल होते हैं। दूसरा है, कहानियाँ अपने विषय क्षेत्र को छूती है। तीसरा है, कहानियाँ कक्षा प्रबंधन में सहायता करती है। चौथा है, कहानियाँ पर्यावरण अध्ययन अवधारणाओं के संबंध जोड़ने के लिए संदर्भ उपलब्ध कराती है। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, कहानियाँ कक्षा प्रबंध में सहायता करती है। पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु थीम आधारित उपागम को सॉरी पर्यावरण अध्ययन के कक्षा कक्ष में कहानी सुनाना इसलिए उपयोगी है क्योंकि इसमें व्यक्तिगत अनुभव के साथ अनेक विषय क्षेत्रों को समाहित कर पर्यावरण अध्ययन अवधारणाओं के संबंध जोड़ने के लिए संदर्भ उपलब्ध कराती है। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु में पहला है परिभाषा और व्याख्यानों को दूर रखा जाना चाहिए। दूसरा है रट कर लिखने को हतोत्साहित करना चाहिए। तीसरा है बच्चे को प्रश्न करने और खोजने के मौके मौका मिलना चाहिए। चौथा है बच्चे को केवल लिखित जानकारी दी जानी चाहिए। सही विकल्प को चुनिए। पहला है एक और चार, दूसरा है दो और तीन, तीसरा है केवल तीन, चौथा है एक, दो और तीन। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, एक, दो और तीन। पर्यावरण अध्ययन पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु ऐसी होनी चाहिए जिसमें बच्चों को प्रश्न करने व खोजने का मौका मिले तथा रटने की प्रवृत्ति हतोत्साहित हो तथा उसे परिभाषाओं और व्याख्यानों से दूर रखा जाना चाहिए। यहाँ पे पर्यावरण अध्ययन का प्रश्न समाप्त होता है। आगे के वीडियोस में मैं बचे हुए प्रश्नों को हल करूँगी। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।